टू न्यू एपिक चेंजेस, यानी कि आपके पास यहाँ पे टू न्यू एपिक एनिमेशन में चेंज आपको देखने के लिए मिलने वाला है, उनके यूआई में मिलने वाला है HyperOS 2.0 में। जैसा कि आप सभी को पता है, यहाँ पे एक एप्लीकेशन ऐसी है जिसका यूआई लॉन्ग टाइम से as it is same to same है और यूज़र्स को उससे कोई भी ज़्यादा फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ रहा था। लेकिन अब यूज़र्स चाहते हैं कि इस वाली एप्लीकेशन में एक न्यू यूआई हमें यहाँ पे मिलना चाहिए और यहाँ पे HyperOS के अंदर ही आपको एक हिडन एनिमेशन देखने के लिए मिलती है। उसके बारे में भी यूज़र्स ने कभी भी नहीं सोचा होगा कि यहाँ पे Xiaomi इसमें एक न्यू एनिमेशंस को यहाँ पे सेट करेगी। सो यहाँ पे उस एप्लीकेशन का नाम है MI remote और इसी के साथ MI remote में मैं कोई एनिमेशन की बात यहाँ पे नहीं करने वाला, एनिमेशन की बात किसी और चीज़ से रिलेटेड है। सो वीडियो को स्किप यहाँ पे मत कर देना। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे MI remote की। सो यहाँ पे MI remote में आपको ब्रांड न्यू UI यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाला है HyperOS 2.0 के अपडेट के साथ। जैसा कि MI remote का UI हमें as it is same to same ही यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, जो हमें MIUI 12, MIUI 13, MIUI 14 अब HyperOS। सो अब इसका जो लेआउट है वो यहाँ पे Xiaomi change करने के लिए जा रही है और ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ Xiaomi fans के लिए यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। सो अब हमने इसकी बात कर ली। अब अगला चेंज है यहाँ पे कि Xiaomi HyperOS 2.0 यहाँ पे डेवलप कर रहा है new page switching transition animation. So यहाँ पे ये new page switching transition animation का यहाँ पे आखिर मतलब क्या है? जैसा कि आप जब अपनी होम स्क्रीन में जाते हैं, होम स्क्रीन में जाने के बाद जब आप एक पेज से दूसरे पेज पे यहाँ पे शिफ्ट करते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ, सो आपको यहाँ पे कुछ एनिमेशंस के सपोर्ट मिलते हैं। अब यूज़र्स इसके बारे में पूरी तरीके से भूल चुके हैं कि इसको हम अनेबल कैसे करते हैं। सो वह मैं आपको शो कर देता हूँ। आपको सिंपली होम स्क्रीन में होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांजिशन इफेक्ट्स का। सो सिंपली इस वाले ऑप्शन पे चले जाना है। इस वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको अब यहाँ पे slide, cross fade, tumble, page, cascade, rotate and cube, यही आपको 7 ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जो आपके MIUI 10, 11, 12, 13, 14 और अब HyperOS और HyperOS 1.5 इन सब में आपको सेम टू सेम ही देखने के लिए मिलते हैं। सो अब यहाँ पे Xiaomi HyperOS 2.0 में कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस को यहाँ पे ऐड करने के लिए जा रहा है। सो आपके यहाँ पे न्यू पेज एनिमेशंस को इम्प्रूव करेगा और आपको यहाँ पे प्रोवाइड करेगा ब्रांड न्यू एनिमेशन। और इसका जो यूआई है वो भी यहाँ पे Xiaomi को चेंज करना चाहिए, क्योंकि इसका यूआई जो हमें ट्रांजिशन इफेक्ट्स का मिलता है वो बहुत ही बोरिंग यहाँ पे मिल जाता है, बस इस तरीके का। सो यहाँ पे Xiaomi को इसको यहाँ पे सेंटर में शिफ्ट करना चाहिए। सेंटर में शिफ्ट करने के बाद इसमें थोड़े बहुत कस्टमाइजेशंस भी यहाँ पे Xiaomi को करने चाहिए। सो क्या आप यहाँ पे न्यू पेज ट्रांजिशन एनिमेशंस और MI remote new UI के लिए एक्साइटेड हैं अपने Xiaomi smartphones के लिए? कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर से करके जाएँ।